नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी कोई सा भी फ़ोन है जैसे कि ओप्पो, वीवो, सैमसंग, एमआई, और आपको इसमें दिक्कत आ रही है कि जब भी आप इसके अंदर अपना हॉटस्पॉट ओपन करते हो तो थोड़ी देर बाद में 10 मिनट या 5 मिनट उसके बाद आपका Hotspot Apne Aap Band Ho Raha Hai. तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे कर सकते हो। तो इस प्रॉब्लम को कहते हैं हॉटस्पॉट ऑटोमेटिक टर्न ऑफ। तो ये पहले से ही सेटिंग में दिया होता है, कई सारे फ़ोनों में पहले से ही आता है और कई सारे फ़ोनों में ये चीज़ नहीं होती है। तो इसे ठीक करने के लिए आपको अपने मोबाइल में सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। मोबाइल में सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए, आपके पास सेटिंग्स वाला पेज आ जाएगा। पर अगर आपको यहाँ पे सेटिंग्स वाला पेज यहाँ से नहीं मिल रहा है तो आप इस पे टच करें, यहाँ पे सेटिंग्स पे आपके पास सेटिंग्स आ जाएगी। तो यहाँ पे अगर आपका वाईफाई चालू है, सबसे पहले वाईफाई बंद कर दीजिए। हमारा वाईफाई चालू है तो हम इसको बंद कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने वाईफाई को बंद कर दिया है। फिर आप आ जाइए अपने हॉटस्पॉट में, यानी पोर्टेबल हॉटस्पॉट या पर्सनल हॉटस्पॉट, इस पर टच करिए। सबसे पहले आप इसे चालू करिए और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन ढूंढना है जिसका नाम होगा टर्न ऑफ हॉटस्पॉट ऑटोमेटिकली। देखिए यहाँ पे लिखा है जब भी आपका कोई डिवाइस इससे कनेक्ट नहीं होगा तो ये अपने आप ही बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे आप इसे बंद कर दीजिए ऐसे करके। अब क्या होगा, यहाँ पे जब तक आप इसे बंद नहीं करेंगे तब तक आपका Hotspot Apne Aap ही बंद नहीं होगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ मिल जाएगी डायरेक्ट, वरना सेटिंग वगैरह करके देख लीजिए। ऊपर की तरफ भी कुछ सेटिंग मिल जाएगी आपको, यहीं पे मिलेगा वो ऑप्शन, कहीं और नहीं मिलेगा। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।